हर सक्स चला जाता है मूँ मुझसे मोड कर कोई हात चोड कर कोई हात चोड कर मेरी जान एकस तेरे बाद किसी से हुआ ही नहीं जिस में लेके आया था बहुत लेकिन तेरी कसम किसी को दिया ही अब फरक नहीं पड़ता किसका कॉल और किसका मैसे जाया है जूर दिया हमने वहिया इस अब महमाया है अब बता दूं कि लड़कों से जादा सेंसिबल होते लड़के बहुत सेंसिटिव होते हैं सबसे जादा फीलिंग्स उनके अंदर ही होती है मर्द बहुत खूब चीज लां यह पता हूं यह आप किस मरदानोगी की पातर रहे जवरूरी नहीं जाया है अरुद नहीं है समर्दा अब करूला है हमने उन्होंने सिखाना ना थे गलती हमसे हुई है आप मर्दब के घबदी नहीं है हम नहीं करी होगा होगा और फिर हम ही शिकायते करते हैं तो मैं फीलिंग से नहीं है उन्हें रहनी नहीं दे पता है मेरी जिन्देगी क्या है सारा दिन टेंशन में रहना रात को रोकर गुजारना और सुबा हस्ती हुए चेहरे के साथ सब को नजर आना अगर मैं मर जाओ तो का तुम आओगे मेरी कब्र पर अपने आसू बहाओगे और कोई पूछे तुम से तुम यहां कैसे और कोई पूछे तुम से कि तुम यहां कैसे तो कहा तु मिझे अपनी जान बताओगे पस एक बार हाल बता था एले बागार दीजी लो कि हाँ एले डोटी एले जाओगा तु बारी बारी बार खाओगा जू दे दिया हाँ सर एक लड़की थी मेरे शोशल नेटवर्किंग साइट पर मुझे मैसेज बेज़ती थी नमबर एक्सचेंज हुए बाते होनी शुरू हो गई पता नहीं ये दोस्ती कब प्यार में बदल गई सब कुछ सही चल रहा था एक दुन उसका फोन आया के मेरे घरवालोंने कहीं मैरा रिष्ता कर दिया जिसका रिष्ताया था वो नेवी में बहुत अच्छी पोश्ट पर था ड़का उसने अपने घर दिखाया मुझे मेरी फोटो मेरी वीडियो दिखाई तो उसके घरवालोंने कहाँ ये क्या करता है उसने कहा, मैं इससे शादी करूँगी तो उसकी माँ ने कहा काँ एगर तू इसके साथ भी करेंगे तो मैं जहर कालूँगी वो मुस्लिम फैमिली से थी सर उसने मेरे लिए रोज़े भी रखे हमारी शादी हो जाए उसने जब मुझे फोन किया लास्ट फोन था हमारा जब लास्ट कोल थी हम दोनों की तो दुरान हम दोनों तेड़ गंटा हमने बात ने की हम दोनों रोते रही उसने एक बात कही थी कि चाहे जिसम मेरा उसके पास है पर रूह तुमारे में रहेगी ऐ जिन्दगी अपने जुलम देख और मेरी उमर देख